जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती परीक्षा से संबंधित। तो दोस्तों मैंने ये वीडियो अपलोड किया था जिसमें योग्यता क्या क्या होनी चाहिए, टीईटी ज़रूरी है या नहीं, दोस्तों वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन के लिए क्या क्या ज़रूरी है और फॉर्म जो है भर कौन कौन भर सकता है और कौन नहीं भर सकता। तो दोस्तों इस पर बहुत सारे कमेंट आए हैं, मैंने सबका रिप्लाई देने की कोशिश किया, लेकिन दोस्तों कमेंट जो है आप लोगों का जो है जो कन्फ्यूज़न वाला क्वेश्चन है वो लगातार आते जा रहा है, है ना दोस्तों। तो दोस्तों जितने भी आपने जो प्रश्न जो है आपने किए हैं उसका सारा कमेंट उस वीडियो में जो दिखाई दे रहा है दोस्तों, उसी पूरा कमेंट मैं आपको इस वीडियो में सब आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो मतलब दोस्तों जितना भी शिक्षक भर्ती परीक्षा संबंधित आपने क्वेश्चन किया है उन सब का क्वेश्चन का आंसर मैं इस वीडियो में पूरा कमेंट पढ़ पढ़ के आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप इससे संबंधित कोई भी अगर आपके मन में क्वेश्चन है तो आप वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए, शायद आपका क्वेश्चन भी इस वीडियो में ही आपको आंसर उसका मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो दोस्तों स्टार्ट करने से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा जिसमें लिखा होगा सब्सक्राइब का बटन दिया होगा, लिखा होगा सब्सक्राइब, उस बटन पर क्लिक कर दोगे दोस्तों तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लोगे और जैसे सब्सक्राइब करोगे एक नोटिफिकेशन बेल आएगा उसे भी ऑन कर ले, ताकि दोस्तों मेरे द्वारा लाया गया अगला वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
दोस्तों इस वीडियो का जो है सबसे पहले कमेंट जो आया था वो है फर्स्ट व्यू के साथ मनमोहन सर जी का। तो दोस्तों मनमोहन सर जी ने इनमें लिखा है कि सर सहायक शिक्षक प्रयोगशाला के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता हूं क्या, मैं Maths ट्वेल्थ और डीएलएड के साथ साथ टीईटी पास भी हूँ। तो दोस्तों आप जो है मनमोहन सर जी आप आसानी से प्रयोगशाला के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। प्रयोगशाला में फॉर्म अप्लाई करने के लिए केवल ट्वेल्थ जो है साइंस ग्रुप का होना चाहिए, बायो Maths का होना चाहिए, तो आप आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो अब दूसरा प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों भरत जी का। तो भरत जी ये पूछ रहे हैं कि C T E T pass out वाले फॉर्म अप्लाई जो है कर सकते हैं कि नहीं। तो दोस्तों मैं बता दूँ सी टी ई टी वाले जो होते हैं वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जिनका जो है सी टेट पास है वो आसानी से फॉर्म इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बस ये शर्त होना चाहिए कि जो आपने पास आउट हुआ है सी टेट का वो एग्ज़ाम होने के सात साल पहले तक का ही होना चाहिए, उससे पुराना हुआ तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाओगे। अगर दोस्तों अगर भरत जी अगर आपने फॉर्म अप्लाई जो सी टी ई टी का जो पास आउट हुए हो अगर वो सात साल पुराना है तो आप नहीं कर पाओगे, अगर सात साल के अंतर्गत आता है तो आप आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला कमेंट देख लेते हैं दोस्तों बब्बन जी का, सर कॉमर्स से ग्रेजुएशन है और तो वर्ग दो के लिए अप्लाई नहीं कर सकता क्या? तो दोस्तों बब्बन जी मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया है और वर्ग दो के लिए अप्लाई आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपके लिए कोई भी पद उसमें मौजूद नहीं है। मैं सॉरी कहना चाहूँगा दोस्तों, क्योंकि वैकेंसी जो जारी हुआ है उसमें कॉमर्स के लिए वर्ग दो के लिए जगह नहीं, लेकिन दोस्तों वर्ग एक में आप फॉर्म भर सकते हो। बब्बन जी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप जो है वर्ग एक के लिए वाणिज्य के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, है ना, कि अगर आपका बीएड कंप्लीट है तो आप आराम से वर्ग एक के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं कृष्णा साहू जी का, मेरे जैसा ही नाम है इनका, कृष्णा साहू जी। मैं आपका जो है क्वेश्चन को बताने की, तो आप इनका प्रश्न है T T C T T या सी जी टी टी दोनों में से कोई एक होना चाहिए या केवल सी जी टी टी ही वैलिड है, प्लीज़ बताइए सर। तो दोस्तों मैं इसमें बताना चाहूँगा कृष्णा जी आपको कि इसके लिए दोनों मान्य हैं। अगर आप सी टी टी वाले हो और पास आउट हो तो आप भी चलेगा, अगर Cg tet वाले हो तो भी आपका चले जो है ये आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं बरखा सिन्हा जी का। बरखा मैम जी आपका प्रश्न है, सर वर्ग एक के लिए मास्टर डिग्री है और बीएड भी स्टार्ट नहीं हुआ है तो उसका उसको क्या करना होगा? तो दोस्तों बरखा जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने जो किया है जो है वर्ग एक के लिए मास्टर डिग्री तो है, लेकिन आपका बीएड अभी स्टार्ट ही नहीं है, है ना दोस्तों। तो क्या करूँगा, सॉरी आप क्या कर सकते हो इसके लिए, मुख्य तौर पर जो है आप पहले बीएड कंप्लीट कर लीजिए। अगर आप, आप तो इसमें पहले तो आपका बीएड कंप्लीट नहीं है तो आप इसमें फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप पहले बीएड कंप्लीट कीजिए, उसके बाद आपका जो अगर आप आसानी से वर्ग एक के लिए अप्लाई कर सकेंगी। अगला देख लेते हैं रोशनी जी का। रोशनी मैम का प्रश्न है, सर शिक्षक और सहायक शिक्षक दोनों में डाल सकते हैं क्या? तो रोशनी जी मेरा प्रश्न आपसे यही है कि आप का ग्रेजुएशन कंप्लीट है कि पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट है, क्योंकि दोस्तों सहायक शिक्षक के लिए जो है आप ट्वेल्थ बेस से डीएलएड कंप्लीट किए हो तो आसानी से भर सकते हो अगर साइंस ग्रुप के हो तो, है ना दोस्तों। और शिक्षक पद के लिए आप जो है अगर आपका जो ग्रेजुएशन है और साथ ही साथ डीएड है तो आप आसानी से उस पर फॉर्म फिलअप कर पाओगे। तो दोस्तों इस तरह रोशनी जी आपको समझ आ गया होगा। अगला देख लेते हैं एमपी वाले क्यों नहीं। तो दोस्तों एमपी वाले ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। इसका मुख्य कारण ये है कि बाहर अदर स्टेट का इसमें आउटसोर्सिंग पूरी तरह से बंद कर दिया गया है, जिसके तहत जो है बाहर के अदर स्टेट वाले इसमें फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ज्ञान सर जी सॉरी, आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। अब बात करते हैं ए वन कुमार का। दोस्तों ए वन सर जी का प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान हिंदी मीडियम से हूँ, क्या अंग्रेजी मीडियम में भर सकता हूँ, कृपया जानकारी दें सर जी। तो दोस्तों अगर आप सामाजिक विज्ञान जो है हिंदी मीडियम में किए हो तो इसमें आप केवल वर्ग दो के लिए अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। और अगर आप आपका प्रश्न ये है कि आप अंग्रेजी मीडियम में भर सकते हो क्या, तो आप आसानी से वर्ग इंग्लिश मीडियम में फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि जिसका जो है एजुकेशन इंग्लिश मीडियम में हुआ है और अगर वो सामाजिक विज्ञान पढ़ा है तो वो ही इसमें फॉर्म फिलअप कर सकता है। अगला इसमें देख लेते हैं एम जे एस देशी रोवर का ये प्रश्न है, बीएड फाइनल ईयर में हूँ, मैं इसमें जो है भर सकता है वर्ग में, वर्ग एक में रिज़ल्ट नहीं आया है। तो दोस्तों इसमें क्या, अच्छा मैं क्वेश्चन ये समझ गया कि इनका कहना ये है कि अभी तक जो है इसका रिज़ल्ट नहीं आया है और साथ ही इनका ये कहना है कि मैं फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ क्या। तो बीएड फाइनल ईयर का अभी तक रिज़ल्ट इनका नहीं आया है और साथ ही साथ वर्ग एक में इनका शायद पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है या ग्रेजुएशन कंप्लीट होता है। दोस्तों मैं बता देना चाहूँगा एम जी देसी रोवर को जी को कि फॉर्म जो है पूरी तरह से आप भर पाओगे क्योंकि आप पूरी योग्यता उसमें रखते हो। अगला देख लेते हैं अरमान देवांगन। तो अरमान देवांगन सर जी का प्रश्न है, सर मैं बीएड हूँ और 2016 में वर्ग तीन टीईटी पास हूँ, तो क्या मैं वर्ग तीन में फॉर्म अप्लाई कर सकता हूँ? तो तो अरमान सर जी आप बिल्कुल फॉर्म अप्लाई कर सकते हो क्योंकि आप में पूरी योग्यता इसमें रखते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं सर, इनका प्रश्न है, सर क्या सी टी टी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, क्या सी जी टी टी ज़रूरी है? नहीं दोस्तों, सी टी टी और सी जी टी टी अगर दोनों में से एक आपका क्वालिफाइड है तो आप आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं राजीव कुमार सर जी का। इनका कहना है सर वर्ग एक में पीजी सेकंड डिवीज़न वाला है और भर सकता हूँ कि नहीं? तो अगर आपका जो है वर्ग एक में अगर पोस्ट ग्रेजुएशन जो है सेकंड डिवीज़न है, मतलब आपका जो है पचास परसेंट से ऊपर है दोस्तों, तो आप आसानी से फॉर्म आप फिलअप कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है रवि सर जी का। इनका प्रश्न है सर मैं M A plus D L Ed हूँ लेकिन टी टी पास नहीं हूँ, तो क्या फॉर्म फिलअप कर सकता हूँ? दोस्तों इस तरह की जो समस्याएं अगर आपके साथ आती है तो मैं बता देना चाहता हूँ, क्योंकि दोस्तों अगर आप फॉर्म टीईटी के लिए फॉर्म अप्लाई किए हो तो अगर टीईटी जब तक पास आउट नहीं होगे तब तक आपका जो है शिक्षाकर्मी, सॉरी शिक्षक के लिए भर्ती में कोई चांस नहीं है। अगर आप पेपर भी दिला देते हो, अच्छे नंबर भी ला लेते हो, टॉप रैंक भी ला लेते हो, अगर आप टीईटी पास आउट नहीं हो तो आपका कोई मतलब नहीं होगा दोस्तों, आपको पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो रवि कुमार जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहले आपको टीईटी पास होना बहुत ज़रूरी है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। कहीं पर लिखा नहीं है कि अदर स्टेट वाले जो है भर सकते हैं, दुर्ग से हूँ। तो दोस्तों इसमें दुर्ग से हो आप, है ना दोस्तों, तो हम लोग, मैं आपको बता देता हूँ, कहीं लिखा नहीं है कि अदर स्टेट वाले भर सकते हैं दुर्ग से। तो मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तों, आप अदर स्टेट वाले हो लेकिन आप तो दुर्ग वाले हो ना, तो आप छत्तीसगढ़ से ही बिलोंग करते हो तो आपको कोई टेंशन नहीं है, आप आसानी से फॉर्म भर सकते हो। लेकिन अदर स्टेट वाले हैं वो फॉर्म नहीं भर सकते। मैं इसका जो है प्रूफ लिखा हुआ आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। कुछ और क्वेश्चन जो है मैं उसको बता देता हूँ आपको, फिर उसका जो है प्रूफ आपको दिखा दूंगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इसमें जो दिया हुआ है, nice explanation, thank you ma'am, ये रुचि देवांगन का जो कमेंट है।
व्याख्याता बायोलॉजी की तैयारी कराइए सर। अच्छा अच्छा रुचि देवांगन जी, तो इसके लिए तैयारी मुझे बायोलॉजी के एक्सपीरियंस तो है नहीं, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि कोई जो है वो आपको ज़रूर इस पर मैं वीडियो उस पर बनवा के इस चैनल में ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा। तो मैं उम्मीद करता हूं आप मेरे चैनल के अच्छे व्यूअर हैं, अच्छे मेंबरशिप हैं लिए हो तो आपको अच्छा वीडियो भी मिलेगा इस वीडियो से, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। अगला देख लेते हैं हम, अगला प्रश्न है प्रशांत कुमार जी का। तो प्रशांत कुमार जी का प्रश्न है, प्रयोगशाला के लिए टीईटी ज़रूरी है या नहीं? तो मैं एक लाइन में बता दूंगा कि टीईटी ज़रूरी इसके लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों टीईटी बिना पास जो है टीईटी ज़रूरी नहीं है। आप केवल ट्वेल्थ अगर आपका है और अगर आप जो है पूरी तरह से बायो वाले हैं या Maths वाले हो तभी ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। आर्ट वाले हो तो प्रयोगशाला में आप फॉर्म जो है अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं एकता सोनकर जी का। तो मैम एकता सोनकर जी का प्रश्न देख लेते हैं, सर आपसे कॉल में बात करना है, कुछ पूछना है। तो दोस्तों मैं इस तरह के कमेंट का मैं क्या जवाब दूं, क्योंकि मैं अपना पर्सनली कॉन्टैक्ट नंबर नहीं दे सकता। एकता जी सॉरी इसके लिए, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं अपना ईमेल प्रोवाइड आपको ज़रूर करा सकता हूं। मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपका मैं अपना ईमेल आईडी ज़रूर आपको दे सकता हूं। तो अगर आप उससे कुछ संबंधित क्वेश्चन भी पूछना हो तो आप मुझे उस ईमेल पर भी ईमेल कर सकते हो। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं शुभम साहू जी का। तो शुभम साहू जी का जो प्रश्न है वो है, सर मैं ट्वेल्थ बायो में पास हूँ और बीएड है, लेकिन टीईटी दोनों दो नंबर कम हो गया है, तो मैं प्रयोगशाला में डाल सकती हूँ? यहाँ पास बोला जा रहा है कि मैं सकती हूँ और यहाँ पास जो कमेंट करने वाला है शुभम साहू। तो दोस्तों मैं इसमें <laughs> कंफ्यूजन हूँ कि आप मेल हो या फीमेल। तो मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आपने ट्वेल्थ बायो में किया है तो आसानी से आप बिना टीईटी बिना बीएड के आप आसानी से जो है पूरी तरह से इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हो बायो प्रयोगशाला के लिए। तो अगला देख लेते हैं इसमें सर जो है मनीष कुमार साहू जी का, इनका कमेंट है, सर मेरा एमएससी है बायो में और बीएड फोर्थ सेम में हूँ, क्या मैं वर्ग एक में अप्लाई कर सकता हूँ? Please reply. तो मनीष जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो है आपने पूरी तरह से बायो में और जो है बीएड फोर्थ सेम में अप्लाई कर चुका है, तो वर्ग एक के लिए, तो वर्ग एक के लिए मुख्य तौर पर आपका बीएड तो पूरी तरह से तैयार है और साथ ही साथ फोर्थ सेम है। तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने तक आपका जो है मार्कशीट आ जाता है या मार्कशीट नहीं आता तो पूरी तरह से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने के लिए उसमें अगर आपका डीएड का सॉरी बीएड का परसेंट पूछता है या आपका मास्टर डिग्री का परसेंट पूछता है तो आप शायद फिल करने में आपको ज़रूर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। जनरली तौर पर आप योग्य हो, पूरी तरह से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो मनीष कुमार सर जी। तो मनीष कुमार सर जी का फिर से एक कमेंट है, उसको भी देख लेते हैं। सर आप अपने एक whatsaap ग्रुप बनाने के हम सबको ऐड कीजिए और यूट्यूब में लिंक लिंक देकर।
तो मनीष साहू जी, इसके लिए मैं बहुत बहुत क्षमा प्रार्थी हूँ कि मैं जो है इस पर whatsaap ग्रुप पहले ही बना चुका हूँ, लेकिन आ, क्या है कुछ ऐसे व्यूअर होते हैं जो जो जैसा कमेंट की उम्मीद मैं नहीं रखता वैसा वैसा कमेंट वहाँ से आ जा रहा था, जिसकी वजह से मैंने उस ग्रुप को पूरी तरह से बंद कर दिया और उसमें काफ़ी मुझे दिक्कतें आई, जिसकी वजह से मैं अब कभी भी कोई भी whatsaap ग्रुप नहीं बनाऊंगा, जिसमें दोस्तों जो भी रहेगा मैं इस कमेंट के माध्यम से ही आप सभी को उपलब्ध कराने की कोशिश करूंगा, कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मनीष कुमार साहू जी आपको इसका आंसर मिल गया होगा। अब बात करते हैं मनीष कुमार मनीष कुमार कुमार साहू जी फिर से कमेंट किया, आपका कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए सर। सॉरी सर, मुझे आप फिर से कमेंट कीजिए, मैं आपका ईमेल आईडी अपना आपके पास जो है कमेंट कर दूंगा, कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा, वहाँ पास से आपको अपना क्वेश्चन शेयर कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है प्रशांत कुमार निषाद जी का। तो प्रशांत कुमार निषाद जी का जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं। प्रशांत सर जी वो क्या कहते हैं, सर एक ज़रूरी जानकारी चाहिए, मैं 2011 टीईटी क्वालिफाइड हूँ, क्या कुछ समाधान हो सकता है जिससे वैलिडिटी बढ़ाया या बढ़ा दिया जाए और हम लोग अप्लाई कर सके। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दो, दोस्तों प्रशांत कुमार सर जी, अगर आप 2011 में फॉर्म अप्लाई किए हो तो आपको पता ही रहा होगा कि जो है 2011 के बाद जो है टीईटी एग्ज़ाम हुआ है और भी हुआ है। अब अगर आपने टीईटी एग्ज़ाम नहीं दिलाया है और आप केवल 2011 के भरोसे ही बैठे हो तो दोस्तों आप जो है प्रशांत कुमार जी आपने बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि जो आपको पता ही होगा कि जो टीईटी का जो वैलिड होता है वो मात्र 11 साल तक ही होता है। तो आपको ये हिसाब लगा लेना चाहिए था कि 2011 के बाद आपको और टीईटी दिलाना है कि नहीं दिलाना है। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि जितने बार टीईटी होता है एग्ज़ाम आप दिलाइए, क्योंकि क्या होता हो उससे होता है कि आपका जो परसेंट है टीईटी का नंबर है बढ़ने की संभावना रहती है। अगर आपका नंबर बढ़ जाता है तो पहला वाला मार्कशीट दीजिए, अगर नहीं बढ़ता है तो आप जो जिसमें ज़्यादा नंबर है उसी को आप सामने पेश कीजिए। तो इस तरह आप, मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इसका कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी सात साल का तो वैलिड पहले से ही दिया है गवर्नमेंट ने, है ना दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इसमें जो दिया है मनोहर राज जी का, तो इसमें जो है प्रयोगशाला, दोस्तों इसमें जो लिखा गया है प्रयोगशाला टीचर के क्वालिफिकेशन क्या है सर जी, तो इसमें बता दूं यही क्वेश्चन बार बार आता है दोस्तों। जितने भी प्रयोगशाला के संबंधित क्वेश्चन है उसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूं। प्रयोगशाला के लिए आप केवल जो है बारहवीं बायो या Maths वाले, वही बस उसका क्वालिफिकेशन है और कुछ नहीं चाहिए, तो आप आसानी से उसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं डोमेश्वर दास साहू जी का। डोमेश्वर दास साहू जी का प्रश्न है, प्लीज़ बताइए सर, मैं जुलाई 2016 में टीईटी पास हूँ, बिल्कुल पास हूँ, है ना, और उसी साल मैं 2000 जून 2016 में डीएड फर्स्ट एग्ज़ाम दिया है और 2017 में बीएड सेकेंड ईयर पास हूँ, क्या मैं आ, पात्र हूँ क्या सर, प्लीज़ बताइए।
तो दोस्तों मैं एक बार आपसे कुछ क्लियर कर देना चाहता हूँ इस बारे में। तो दोस्तों डोमेश्वर साहू जी का जिस तरह से प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, उसी तरह से अगर आपके साथ भी है तो आप अपने इस बात को पहले समझ जाइए कि टीईटी के लिए योग्यता क्या क्या होनी चाहिए। तो अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हो टीईटी पास आउट होने के लिए, तो इसमें क्या है कि ये बोल रहा है कि मैंने जुलाई 2016 में टीईटी पास हुआ है और साथ ही साथ जो फर्स्ट ईयर एग्जाम जो है 2016 में, तो अगर आप जो है फाइनल ईयर में हो तभी आप टीईटी का एग्जाम दिला सकते हो। टीईटी की योग्यता क्या क्या होनी चाहिए दोस्तों टीईटी फॉर्म अप्लाई करने के लिए कि आपका डीएड कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप टीईटी एग्जाम दिला सकते हो। तो दोस्तों जो है डमेश्वर साहू जी, आपने जो है फॉर्म आपका जो है फॉर्म अप्लाई तो किया है, लेकिन टीटी में जब आपके लिए डीएड या बीएड कंप्लीट नहीं था तभी आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है, तो है ना दोस्तों। जब आपका डीएड का फाइनल ईयर या बीएड का फाइनल ईयर चल रहा होता, अगर आप फाइनल जो है टीटी का जो है फॉर्म अप्लाई करते और उसे पास आउट हो जाते तब ये मान्य रहता। तो अगर आपने टीटी का फॉर्म अप्लाई जो पास आउट हुआ है इसका कोई मान्य नहीं होगा, आप, आप फॉर्म नहीं भर भर पाओगे, सॉरी इसके लिए। अब देख लेते हैं अगला कमेंट है, सर प्रयोगशाला में टीटी होना ज़रूरी है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। अगला देख लेते हैं, आर्ट वाले प्राइमरी लेवल पर डाल सकते हैं या नहीं? आर्ट वाले बिल्कुल भी प्राइमरी लेवल पर नहीं डाल सकते। अंजलि चंद्राकर मैम जी, आप जो है आर्ट वाली हैं तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि लिए आपके लिए पोस्ट बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं किया गया है। सॉरी, इसके लिए गवर्नमेंट की पोस्ट उपस्थिति नहीं हो, होने की वजह से ये फॉर्म जो है पद नहीं निकाला गया है। सॉरी, इसके लिए आर्ट वाला फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न है केदारनाथ जी का। तो केदारनाथ जी का प्रश्न है, सर मैं डीएलएड सेकंड ईयर में हूँ तो अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं? आपने सेकंड ईयर में है, अगर टीटी पास आउट हो तो सहायक शिक्षक मतलब वर्ग तीन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं ज्योति यादव जी का। ज्योति यादव जी का प्रश्न है, सर मैं एमएससी का लास्ट ईयर में हूँ, अप्लाई कर सकती हूँ या नहीं? अगर आपने बीएड कंप्लीट किया है ज्योति मैम जी, अगर आपने बीएड का जो है पूरी तरह से पास आउट हैं तो आप वर्ग एक के लिए मतलब व्याख्याता के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं श्याम जी का। श्याम जी का प्रश्न ये है, सर मैं बीएससी ओपन यूनिवर्सिटी से 2014 में पास किया हूँ और बीएड भी उसी साल रेगुलर किया, तो क्या वर्ग दो में डाल सकता हूँ? तो दोस्तों इस तरह की सिचुएशन आपके सामने आ सकती है कि आप जो है एक ही साल में जो है पोस्ट जो है डीएड का और साथ ही साथ ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का डिग्री हासिल किया हुआ। तो दोस्तों इन्होंने क्या किया है, शाम सर जी, शाम राकेश सर जी, इन्होंने क्या किया है ओपन यूनिवर्सिटी मतलब सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी, आई होप मैं मैं सही बोल रहा हूँ कि सुंदरलाल यूनिवर्सिटी से इन्होंने क्या किया है 2014 में पास आउट हुआ है और साथ ही साथ जो है इन्होंने रेगुलर भी किया है किसको, आपका बीएड को, तो इन्होंने एक साथ किया है, लेकिन क्या है ये ओपन यूनिवर्सिटी है सुंदरलाल शर्मा, तो ये बिल्कुल आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रयोगशाला के लिए टीटी अनिवार्य है या नहीं, कृपया जानकारी दीजिए। वरुण माझी जी। तो वरुण सर जी मैं आपको बता देना चाहूँ चाहूँ कि टीटी के लिए आप जो है प्रयोगशाला के लिए टीटी अनिवार्य नहीं है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हो, देखते हैं विनोद सिंह जी का। विनोद सिंह जी का प्रश्न है, सर मैं बीएड फर्स्ट ईयर में हूँ तो क्या भर सकता हूँ और केमिस्ट्री में एमएससी कंप्लीट है। तो अगर दोस्तों अगर आप बीएड कर रहे हो, अगर आप केवल फर्स्ट ईयर में हो और आपका एमएससी जो है कंप्लीट हुआ है केमिस्ट्री में, तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, आप फॉर्म अप्लाई क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि दोस्तों जब भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगा तो आप जो है लगभग तीसरा सेमेस्टर में रहोगे, तो आपका जो है पूरी तरह से फॉर्म जो है पूरी तरह से भर्ती हो जाएगा। अगर आप भर भी लेते हो, अगर आपके लिए मार्कशीट मांगा जाएगा तो आप कहाँ से उपलब्ध कराओगे, आप तो केवल फर्स्ट ईयर में ही रहोगे ना। तो आप जो है दोस्तों शायद एक, एक साल जो है इसमें आप जो है पीछे हो, जिसकी वजह से आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप फाइनल ईयर में रहते हो तो बिंदास बिल्कुल आप इस, इसमें एलिजिबिलिटी रखते कि आप पास उसमें फॉर्म अप्लाई करने की। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है आशा साहू जी का। तो इनका प्रश्न है, सर मैं पोस्ट ग्रेजुएशन Maths हूँ और टीटी पास हूँ, लेकिन बीएड डीएड नहीं है, तो मैं अप्लाई कर सकती हूँ कि नहीं? तो दोस्तों जिनका बीएड डीएड वह है वही वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, मतलब व्याख्याता, सहायक शिक्षक और शिक्षक में फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। तो दो आशा जी, तो आप केवल प्रयोगशाला जो उसके लिए वैकेंसी है उसमें फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं, क्योंकि आपका डीएड बीएड कंप्लीट नहीं है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं? प्रदीप सर जी, आप जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप फॉर्म बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप टीटी पास हैं फिर भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं लाकेश सिन्हा जी का। लाकेश सिन्हा सर जी, इनका प्रश्न है, सर टीटी डीएड रनिंग में मैं पास हूँ तो क्या मैं टीचर वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, प्लीज़ बताइए सर। अच्छा, इनका प्रश्न ये है कि दोस्तों कि ये जो है पूरी तरह से टीईटी जो है पास आउट है, लेकिन डीएड जो है पूरी तरह से रनिंग में है, है ना। तो अगर टीईटी पास है, डीएड रनिंग में है, तो आप आसानी से अगर फाइनल ईयर में है दोस्तों या फोर्थ सेम में है तो आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों मोहम्मद जी का। मोहम्मद जी का तो प्रश्न ही भयानक होता है। प्रश्न को देख लेते हैं, अदर स्टेट वाले नॉट एलिजिबल ऑफिशियल साइट पर प्रूफ के साथ दिखाइए सर जी प्लीज़। तो आपने बड़ा बड़ा डिमांड रख दिया है मोहम्मद सर जी की अदर स्टेट वाले नॉट एलिजिबल हैं, तो मुझे उसका प्रूफ चाहिए। तो आपको मैं प्रूफ दिखाने की पूरी कोशिश करता हूं कि इसमें लिखा कहां पास है कि आप अदर स्टेट वाले इसमें बिलोंग नहीं कर सकते। तो चलिए मैं ओपन करके दिखा देता हूं आपका मेन वेबसाइट को, और जहां से विज्ञप्ति जारी हुआ है उसकी योग्यताएँ क्या क्या है उसमें आपको पूरी तरह से मैं इसकी जानकारी और पूरा जो है लिखा हुआ शब्द आपको एक एक चीज़ आपको दिखा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये वेबसाइट आ, मतलब जो मेन ऑफिशियल जो जारी किया गया है किसने के लिए, मतलब किस वर्ग के लिए कितना कितना पोस्ट है वो मैं खोल के आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप नीचे जाओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे आप, आपके पास तो ये नोटिस पहुँच ही गया होगा आपके whatsaap के माध्यम से। तो नीचे आपको देख लेते हैं, उसमें कुछ योग्यताएँ दिया गया है शिक्षक के लिए और जो है ये सहायक शिक्षक के लिए है, उसके थोड़ा और नीचे कीजिए, उसके बाद व्याख्याता के बारे में आपको पूरा जानकारी दिया गया है। और साथ ही साथ अब इसमें दिया है अभ्यर्थी पात्रता के बारे में, प्रयुक्त निश्चित पदों हेतु आरक्षण और साथ ही साथ चयन सूची, परीक्षा और अन्य निर्देश। तो देखिए दोस्तों यहाँ पास अन्य निर्देश मैं आपको हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ, इसको हाईलाइट। तो देखो दोस्तों यहाँ पास स्पष्ट रूप से लिखा गया है आठवां लाइन में, आठवां नंबर में अन्य निर्देश, पदों की संख्या परिवर्तनीय है। और साथ ही साथ इसमें यह बोला है कि अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ का निवासी होना आवश्यक है। छत्तीसगढ़ का आवश्यक शब्द है, आवश्यक शब्द है दोस्तों। अब क्या है, आप अगर आप छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हो तभी आप आवश्यक है, अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते दोस्तों। इसके लिए मैं आप, आप प्रमाण, आप ये शायद आपके लिए ये प्रत्यक्ष प्रमाण आपके लिए काफ़ी होगा उपलब्ध जो कराया हूँ। तो देख लेते हैं अगला कमेंट। मोहम्मद जी उम्मीद करता हूँ आपके लिए प्रमाण मिल गया होगा। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है अश्वनी मानिकपुरी जी का। अश्वनी मानिकपुरी जी इनका प्रश्न है, क्या एक आदमी दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकता है? तो एक आदमी जो है दो नहीं दोस्तों तीनों फॉर्म अप्लाई कर सकता है। अगर उसमें योग्यता है तो वो तीनों फॉर्म भी अप्लाई कर सकता है। अश्वनी जी आपको ये इसका आंसर मिल गया होगा। अगर आप तीनों के लिए योग्यता रखते हो तो तीनों फॉर्म और सहायक साथ सहायक शिक्षक के लिए फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हो, मतलब आप चारों उपवर्गों के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगला प्रश्न है अंजलि चंद्राकर, कुछ तो बताइए सर। अंजलि चंद्राकर जी आप क्वेश्चन तो कीजिए, हम आपको आंसर ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं योगेश ठाकुर जी का। योगेश ठाकुर जी का प्रश्न है, प्रयोगशाला के लिए टीईटी ज़रूरी है क्या? बिल्कुल नहीं है टीईटी ज़रूरी है प्रयोगशाला के लिए। अगला प्रश्न है योगेश ठाकुर जी का ही, दूसरे ज़िले से फॉर्म डाल सकते हैं क्या? बिल्कुल भी फॉर्म डाल सकते भी हो नहीं भी डाल सकते। किसमें फॉर्म डाल सकते हो? सहायक शिक्षक के लिए दोस्तों आप फॉर्म नहीं डाल सकते ज़िले के हिसाब से, लेकिन दोस्तों अगर आप जो है वर्ग दो मतलब आप शिक्षक पद के लिए, अगर शिक्षक पद के लिए अगर फॉर्म अप्लाई करते हो तो आप संभाग स्तर पर ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर आप जो है वर्ग एक मतलब व्याख्याता के लिए कर डाल रहे हो, मतलब आपका कोई भी ज़िला में सिलेक्शन हो सकता है, मतलब अदर ज़िला में भी आपका हो जाएगा। अगला कमेंट देख लेते हैं कमलेश रावटे जी का। तो कमलेश रावटे जी का प्रश्न है, कला समूह के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। तो दोस्तों कला समूह के लिए वैकेंसी है जो केवल वर्ग एक और वर्ग दो मतलब शिक्षक और सहायक शिक्षक के लिए है, वर्ग तीन के लिए बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या सहायक शिक्षक विज्ञान सहायक के लिए टीईटी अनिवार्य है कि नहीं है? तो बिल्कुल भी अनिवार्य नहीं है। इनका कमेंट था भूषण देवांगन जी का। भूषण देवांगन जी, टीईटी आपके लिए बहुत जो है टीईटी अनिवार्य नहीं है प्रयोगशाला के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, S K R gaming king, वाह क्या नाम है, S K R gaming king. इनका प्रश्न है, जुलाई 2016 में टीईटी एग्ज़ाम हुआ था तो मैं डीएलएड सेकेंड ईयर में थी, उस टाइम मैंने टीईटी क्रैक कर गई थी, तो क्या मैं शिक्षक भर्ती एग्ज़ाम के लिए जो है अप्लाई कर सकती हूँ? प्लीज़ रिप्लाई सर। हाँ, अगर आप उस जिस समय सोलह दो हज़ार सोलह में टीईटी पास आउट हुई हैं और उसी साल अगर आप डीएलएड जो है पास आउट हुई हैं साथ साथ, तो आप आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर आप डीएलएड में फर्स्ट ईयर रहती और आपने 2016 में टीईटी क्रैक कर जाती हैं तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन जो है S K gaming king ji ma'am, तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। अगला देख लेते हैं किरण सोनी जी का। किरण सोनी मैम जी, इनका प्रश्न है, सर मैं छत्तीसगढ़ की निवासी हूँ लेकिन मेरी एज इकचालीस है, क्या मैं फॉर्म भर सकती हूँ? तो बिल्कुल भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन इसमें कुछ क्राइटेरिया हैं जिसके तहत आप जो है फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें जो है पूरी तरह से 21 से लेकर 35 वर्ष तक के एज इसमें लिमिट है, लेकिन आपका जो एज है फाइनली फोर्टी वन है, लेकिन कुछ एस टी एस सी आरक्षण है या महिला आरक्षण के तहत आपका जो है एज इसमें लिमिट में आ सकता है। अगर ये आप फॉर्म अप्लाई करोगे तभी ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, सर सहायक शिक्षक अंग्रेजी माध्यम में हिंदी वाले फॉर्म डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते, क्योंकि इन, उनके लिए जो है इंग्लिश मीडियम वाले ही होना चाहिए जिनका एजुकेशन जो है इंग्लिश मीडियम में हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं पिंकी कुर्रे जी का। पिंकी कुर्रे मैम आपका प्रश्न है, सर ट्वेल्थ में साइंस है और इसी साल टीईटी भी पास आउट हूँ, पर डीएलएड का फोर्थ सेमेस्टर का पेपर दिला चुकी हूँ, फाइनल रिजल्ट नहीं आया है, तो क्या मैं वर्ग तीन में अप्लाई कर सकती हूँ? तो दोस्त जो है पिंकी मैम जी, आप आसानी से इसमें फॉर्म अप्लाई कर चुक जो है कर सकती हैं, क्योंकि आप जो है <clears throat> जल्द ही आपका जो है मार्कशीट भी जो है अवेलेबल हो जाएगा। तो लेकिन मैं इसमें जानना चाहूँगा कि जो सेमेस्टर है अभी तक एग्ज़ाम अभी हुआ नहीं है, फाइनल के लिए फॉर्म अप्लाई करना स्टार्ट हुआ है डीएड में, तो आपका जो डीएलएड है फोर्थ सेम का एग्ज़ाम कैसे ख़त्म हो गया ये मुझे समझ नहीं आया। तो पिंकी मैम अगर आप जो है फोर्थ सेम का सेमेस्टर एग्ज़ाम दिला चुकी हैं तो आपका ज़रूर जो है फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। तो पिंकी जी का फिर से एक प्रश्न है, एज इसी ईयर जो टीटी दिलाए हैं और मॉडल आंसर की आंसर पास हैं बट अभी रिज़ल्ट नहीं है, क्या ऐसे कंडीशन में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, बताइए सर। बहुत सारे लोग का क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है, तो सबके बहुत सारे प्रश्नों का जवाब मैं उपलब्ध करा देता हूं मैम। तो आप जो है अभी टीटी का रिज़ल्ट नहीं आया है, लेकिन टीटी अनिवार्य है उसकी भर्ती के लिए, शायद उसके लिए आप बाद में ज़रूर मांगेगा, लेकिन जो है फॉर्म अप्लाई करने के लिए शायद टीटी अनिवार्य नहीं है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, लेकिन उसकी योग्यता रखने के लिए टीटी अनिवार्य है। अगला बात कर लेते हैं पटेल पटेल जी का। तो पटेल सर और मैम, तो अगर ये इनका प्रश्न है, प्रयोगशाला विज्ञान सहायक शिक्षक के लिए ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है, टीटी ज़रूरी नहीं है। तो सर आप शायद आंसर किसी को रिप्लाई कर रहे हैं, ऐसा उम्मीद करता हूँ। आप बिल्कुल सही बोले तो पटेल सर जी की प्रयोगशाला विज्ञान सहायक के लिए ट्वेल्थ पास होना बहुत ज़रूरी है और टीटी ज़रूरी नहीं है, और ट्वेल्थ पास उसी में हो जिनका बायो में या Maths में आपका बारहवीं हो। अंजलि चंद्राकर जी, हाँ इनका पहले भी कमेंट आ चुका है कि आंसर बताइए। तो इनका ये कमेंट है कि मतलब आर्ट वालों के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। तो अंजलि चंद्राकर मैम जी आपके लिए बता दूं कि आर्ट वालों के लिए ये वैकेंसी है, लेकिन केवल व्याख्याता और सहायक शिक्षक के लिए, केवल व्याख्याता और केवल शिक्षक के लिए है, सहायक शिक्षक के लिए नहीं है। तो ओमपल ओमपल जी का प्रश्न है, सर क्या योग साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं? योग वाले, योग साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, योगा वाले हाँ बिल्कुल भी कर सकते हैं। प्लीज़ रिप्लाई दीजिए। जी रिप्लाई दे चुका हूँ सर जी। अगला प्रश्न है पवन कांगे का, पवन कांगे का प्रश्न है, आर्ट सब्जेक्ट को बंद कर देना चाहिए। क्यों बंद कर देना चाहिए भाई? क्योंकि वैकेंसी जारी नहीं हुआ इसलिए क्यों बंद कर देना चाहिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगला प्रश्न इसका देख लेते हैं, N S creation, N S creation का प्रश्न है, सर जो सहायक टीचर प्रयोगशाला के लिए है पोस्ट जिसमें सिर्फ ट्वेल्थ बायोमैथ्स मांगा है उसका डिटेल भेजिए। तो इसका किस टाइप का डिटेल चाहिए दोस्तों? ये तो है आपका व्यापम के वेबसाइट में पूरी तरह से उपलब्ध है, तो मैं इसको कैसे टाइप से उपलब्ध कराऊं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। एन एस क्रिएशन सर जी बिल्कुल। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सुंदर देवांगन, सुंदर देवांगन जी का प्रश्न है, आर्ट हिंदी मीडियम के लिए पोस्ट नहीं है क्या? तो आर्ट हिंदी मीडियम के लिए दोस्तों आपका व्याख्याता और वर्ग दो मतलब शिक्षक के लिए है, वर्ग तीन मतलब सहायक शिक्षक के लिए नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, एग्री स्टार, एग्री स्टार वाह मस्त चैनल है। अब इसमें इनका प्रश्न है, सर।
संभाग वाइज होगा क्या एग्ज़ाम? नहीं, अगर संभाग वाइज एग्ज़ाम किसका होगा? शिक्षक भर्ती के लिए होगा। और स्टेट के लिए पूरे ज़िलों के एक साथ किसका होगा? व्याख्याता के लिए होगा। और जिले वाइज भर्ती होगा सहायक शिक्षक के लिए, मतलब वर्ग तीन के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं मोनिका गुप्ता जी का। मोनिका मैम का प्रश्न है, आ, सर यदि अदर स्टेट वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते तो फिर सी जी टी टी क्यों देने दिए अदर स्टेट वालों को? तो इसके बारे में तो मुझे कंफर्म पता नहीं है, लेकिन जो है टीटी वाले, शायद टीटी के जो है नोटिफिकेशन में ये भी लिखा था कि जो है पूरी तरह से छत्तीसगढ़ का निवासी हो, लेकिन जो है अदर स्टेट वाले भी इसमें फॉर्म अप्लाई कर दिए थे। लेकिन स्पष्ट रूप से नहीं है कि जो है अदर स्टेट वाले इसमें टीईटी में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, लेकिन स्पष्ट रूप से ये लिखा हुआ है जो मैं इस वीडियो में दिखाया हूँ कि अदर स्टेट वाले जो है फॉर्म इसमें अप्लाई नहीं कर सकते भर्ती परीक्षा में, है ना दोस्तों। इसका मैं प्रमाण इस वीडियो में दिखा ही चुका हूँ। अगला प्रश्न देख लेते हैं आशीष अग्रवाल का। आशीष अग्रवाल का जी का प्रश्न है, टीटी की जगह अगर सी टी टी क्वालिफाइड है तो फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं? तो फॉर्म फिल ज़रूर कर सकते हो टीटी का, अगर आपका जो है सात साल से वैलिड है अगर आपका टीटी तो, और साथ ही साथ डीएड भी कंप्लीट है या बीएड कंप्लीट है तो फॉर्म अप्लाई ज़रूर कर सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सर मैं ट्वेल्थ एग्रीकल्चर से कंप्लीट की हूँ और ग्रेजुएशन आर्ट से कर रही हूँ, फाइनल और डीएड जो है सेकंड ईयर में हूँ, तो क्या मैं फॉर्म फिल कर सकती हूँ या नहीं? तो आप जो है लक्ष्मी मैम जी, आप आसानी से फॉर्म इसमें फिल कर सकती हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इनका जो है सुलागम सुलागना सेन, इनका प्रश्न है, सर सीटीटी पास वाले फॉर्म भर सकते हैं? बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सर जो पहले से टीटी क्लियर हैं, मैंने 2012-2014 में किया, वो वो भी फॉर्म भर सकते हैं क्या? प्लीज़ रिप्लाई में। आ, सर ने रिप्लाई में, thank you so much. तो इसके लिए दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ, जिनका 2012-2014 में फॉर्म अप्लाई है, जिनका वैलिडिटी जो है सात वर्ष नहीं हुआ है वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर दोस्तों अगर आप फॉर्म जो है टीटी पास हुए, आपको सात साल हो चुके हैं तो आप फॉर्म नहीं भर सकते। तो अब अगला देख लेते हैं दया जोशी। दया जोशी का प्रश्न, जल्दी क्लास स्टार्ट कीजिए सर। तो जोशी सर जी मैं क्लास स्टार्ट कर चुका हूँ, रेगुलर वीडियो अपलोड होता है, आप मेरे चैनल पर बने रहिए, आपको सभी वीडियो मिलती रहेगी, आपकी शिक्षक भर्ती की तैयारी मैं कराते रहूँगा। उमा यादव जी का प्रश्न है, Uma Yadav ji sir TT pass नहीं है तो क्या फॉर्म भर सकते हैं? टीटी पास होना बहुत ज़रूरी है मैम, बिना टीटी पास हुए आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अगर आप विज्ञान संकाय से बिलोंग करती हैं तो आप ट्वेल्थ के ट्वेल्थ बेस पर आप प्रयोगशाला के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं विज्ञान सहायक के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं उमेश उमा शंकर उमा शंकर जी का प्रश्न है, प्रयोगशाला के लिए टीईटी अनिवार्य है कि नहीं, प्लीज़ बताइए। यही प्रश्न बार बार आ रहा है दोस्तों, टीईटी अनिवार्य नहीं है प्रयोगशाला के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जेबा मेहनाज, इनका प्रश्न है, मेरा ट्वेल्थ में 48% है लेकिन बीएड है तो वर्ग तीन के लिए भी अप्लाई कर सकती हूँ। जेबा मैम जी, मैं बताना चाहूँगा ट्वेल्थ में अगर आपका जो है फोर्टी नाइन या फोर्टी फाइव, हाँ समथिंग फोर्टी फाइव, तो अब आपका जो है फॉर्म फिलअप कर सकती हो। उसमें मतलब आपका जो है फोर्टी एट परसेंट है तो आप फॉर्म इसमें फिलअप कर सकती हो। अगला देख लेते हैं पीयूष पटेल जी का। पीयूष पटेल जी का प्रश्न है, सर मैं 2011 में टीईटी पास आउट हूँ तो क्या मैं फॉर्म अप्लाई कर सकता हूँ, बताइए। तो आप फॉर्म बिल्कुल भी फिलअप नहीं कर सकते क्योंकि आपका जो है वैलिडिटी एक्सपायर हो चुका है टीईटी का, जो सात वर्ष मान्य रहता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं योग नारायण, इनका प्रश्न है, सर सहायक शिक्षक के लिए एग्रीकल्चर वाले फॉर्म डाल सकते हैं या नहीं? एग्रीकल्चर वाले भी फॉर्म डाल सकते हैं, उसको विज्ञान संकाय में की श्रेणी में रखा जाने की बात इसमें कही गई है, तो जितने भी एग्रीकल्चर वाले हैं पूरी तरह से फॉर्म इसमें अप्लाई कर सकते हैं वर्ग तीन के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं सिप्रा जी का। सिप्रा जी का एम ए english में मेरा 45 मार्क है, क्या मैं वर्ग एक में भर सकती हूँ? अगर आपका बीएड कंप्लीट है तो वर्ग एक में आसानी से फाइन जो है अपना फॉर्म फिलअप कर सकती हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं जय जी का। जय जी का प्रश्न है, प्रयोगशाला का बताइए और टी और ई संवर्ग क्या है। तो दोस्तों मैं ई संवर्ग और टी संवर्ग क्या है उसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी आपको पहले ही वीडियो बनाकर अपलोड कर चुका हूँ। नहीं देखे हो तो मेरे चैनल पर जाके आप उन वीडियो के लिस्ट में जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से देख सकते हो। ई टी संवर्ग ई संवर्ग क्या होता है उसके बारे में बता दी हूँ। टी फॉर क्या होता है ट्राइबल एरिया और ई फॉर क्या होता है एजुकेशनल एरिया होता है, उस हिसाब से ये जो पूरी तरह से बांटा गया है। तो दोस्तों इस तरह बहुत सारे कमेंट है, वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, लगभग जो है आधा घंटे से अधिक हो चुका है। तो मैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन है रेशमा रेशमी देवांगन, इन मैम का जो प्रश्न है उनका अगले वीडियो में इसका आंसर देने की कोशिश करूंगा और जल्द ही अगला वीडियो में बहुत सारे कमेंट है उनको मैं फिलअप करने की कोशिश करता हूं। उम्मीद करता हूं आपका बहुत सारे जो डाउट है उनमें क्लियर हो चुका होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। तो मेरे चैनल पर बने रहिए। नेक्स्ट इसका जल्द ही नेक्स्ट पार्ट जल्दी आने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best, जय हिंद।